Hello everyone, this is Pradeep Maurya और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं passport के बारे में। Passport kya hai, passport कितने प्रकार का होता है, यानी कि passport कितने टाइप्स का होता है, passport के क्या-क्या फ़ायदे हैं, यानी कि क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, सबसे पावरफुल passport किस देश का है, यानी कि किस कंट्री का है, और उस लिस्ट में भारत का कौन सा स्थान है। अगर आप passport से संबंधित ये जानकारी चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये वीडियो हर एक स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है, हर एक व्यक्ति के लिए इंपॉर्टेंट है, because ये जानकारी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हर एक के लिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है वीडियो। चलिए बात करते हैं passport के बारे में। Passport kya hai? Passport एक लीगल डॉक्यूमेंट है, यानी कि कानूनी दस्तावेज है, जिसे किसी भी राष्ट्रीय सरकार द्वारा जारी किया जाता है। जैसे कि भारत का passport भारत सरकार यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा जारी किया जाता है। Passport वह डॉक्यूमेंट होता है जो कि अंतर्राष्ट्रीय यात्रा यानी कि international travel के लिए उसके धारक की पहचान यानी कि जिसके पास passport है उसकी पहचान यानी कि आइडेंटिटी और राष्ट्रीयता यानी कि नेशनैलिटी को प्रमाणित करता है। जैसे कि आपके पास भारत का passport है, राइट, तो passport यह प्रमाणित करता है कि आप भारत के नागरिक हैं और वो आपकी आइडेंटिटी को प्रमाणित करता है, राइट। बात करते हैं इंडियन passport के बारे में, यानी कि भारतीय passport के बारे में। एक इंडियन passport एक ऑफिशियली इश्यूड डॉक्यूमेंट है जो कि इसे धारण करने वालों को यह परमिट देता है, जिसकी सहायता से वे दूसरे देशों में आ जा सकते हैं। इसके साथ ही यह किसी भी व्यक्ति को बहुत बड़ा आइडेंटिटी एंड address proof है। और ये जो आपका passport है इसको आप आइडेंटिटी प्रूफ के रूप में या फिर address प्रूफ के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी सहायता से आप आउट ऑफ इंडिया ट्रैवल कर सकते हैं, यानी कि भारत के बाहर ट्रैवल कर सकते हैं, विदेशों में ट्रैवल कर सकते हैं, राइट। बात करते हैं कि passport के क्या-क्या फ़ायदे हैं, यानी कि क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। Passport सरकार के द्वारा प्रदान किया गया आइडेंटिटी एंड address प्रूफ है। जहां पर आपको आइडेंटिटी या फिर address प्रूफ की ज़रूरत होती है वहां पर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा इस डॉक्यूमेंट की सहायता से आप विदेशों यानी कि जो फॉरेन कंट्रीज़ हैं इनमें यात्रा कर सकते हैं, इनमें ट्रैवल कर सकते हैं। बात करते हैं कि passport कितने प्रकार के होते हैं, यानी टाइप्स ऑफ पासपोर्ट्स क्या-क्या हैं। भारत सरकार द्वारा यानी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा जारी किए जाने वाले passport मुख्य रूप से तीन प्रकार के होते हैं। Number one, type P passport या फिर ordinary passport. Type P passport को ऑर्डिनरी passport भी कहते हैं। ये ऑर्डिनरी passport होते हैं जिन्हें आम लोगों को इश्यू किया जाता है, यानी कि जारी किया जाता है। ये मुख्यतः जनरल कार्य जैसे कि ट्रैवलिंग करना या फिर बिजनेस से संबंधित कार्य में इस्तेमाल करना।
इस passport का रंग नीला होता है। ये जो टाइप पी passport होता है या फिर जो ऑर्डिनरी passport होता है, इसका जो रंग है वो नीला होता है, नीले रंग का होता है ये passport. Number two, type S और ऑफिशियल passport. ये ऑफिशियल पासपोर्ट्स होते हैं जिन्हें उन लोगों को इश्यू किया जाता है जो ऑफिशियल और स्टेट गवर्नमेंट के काम के लिए विदेश में यात्रा करते हैं, यानी कि फॉरेन में ट्रैवल करते हैं। यह passport सफ़ेद रंग का होता है, यानी कि ये जो टाइप एस passport है ये वाइट कलर का होता है। नंबर थ्री, टाइप डी और डिप्लोमेटिक passport. ये डिप्लोमेटिक पासपोर्ट्स होते हैं जिन्हें ऐसे लोगों को इश्यू किया जाता है जो कि हमेशा ऑफिशियल गवर्नमेंट वर्क में विदेश की यात्रा करते रहते हैं। यह passport मरून रंग का होता है, यानी इस passport का जो रंग है वो मरून होता है। जैसे कि Indian diplomats, members of parliament, member of the union council of ministers, कुछ हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिसर्स। तो ये जो passport है डिप्लोमेटिक passport होता है और ये उन लोगों को दिया जाता है जो ऑफिशियल गवर्नमेंट वर्क में विदेशों में यात्रा करते हैं, यानी कि फॉरेन कंट्रीज़ में ट्रैवल करते हैं, राइट। जैसे कि जो इंडियन डिप्लोमेट्स हैं, जो भारतीय राजनयिक हैं उनको, और जो संसद के सदस्य होते हैं यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं, जो एमपीज़ होते हैं, या फिर हाई रैंकिंग गवर्नमेंट ऑफिसर्स होते हैं, उनको ये passport दिया जाता है, उनके लिए ये passport जारी किया जाता है, राइट। तो हमने बात कर ली है टाइप्स ऑफ passport के बारे में। बात करते हैं कि दुनिया में सबसे पावरफुल passport किस देश का है। अगर हम बात करें 2021 में, यानी कि वर्ष 2021 में, हेनले और पार्टनर्स की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में सबसे शक्तिशाली यानी कि दुनिया में सबसे पावरफुल passport जापान का है। अमेरिका की गिनती भले ही दुनिया के सबसे ताकतवर देश के तौर पर होती है, मगर उसका passport इस लिस्ट में सातवें नंबर पर है। अगर हम बात करें भारत की यानी कि इंडिया की, तो इस लिस्ट में भारत का पचासीवां स्थान है, यानी कि भारत 85 नंबर पर है, पचासी नंबर पर है भारत यानी कि इंडिया, राइट। सबसे पावरफुल passport किस देश का है? जापान का है इन 2021, राइट। और सातवें नंबर पर है अमेरिका का, और भारत का है पचासीवें नंबर पर, यानी कि इसका जो स्थान है कितना है? 85 यानी कि पचासी, राइट। बात करते हैं कि passport कौन जारी करता है।
तो भारतीय पासपोर्ट यानी कि जो इंडियन पासपोर्ट होता है, इसे भारतीय विदेश मंत्रालय यानी कि Indian ministry of external affairs द्वारा जारी किया जाता है। तो पासपोर्ट जो है ये भारतीय पासपोर्ट, इसे भारतीय विदेश मंत्रालय जारी करता है। तो ये इन्फॉर्मेशन आप सभी को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिए। अगर आप ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब कीजिए Right Info Club को, जहां पर आपको मिलती है राइट इन्फॉर्मेशन, राइट गाइडेंस। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, चीज़ें समझ में आई हैं, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करने की जिम्मेदारी आपकी है। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे और भी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके। और सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और ऐसे यूजफुल इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेगी। Thank you so much for watching. Keep it up, keep learning, keep growing.